सर्दियों का मौसम आ चुका है और सर्दियों के मौसम में शाम के चाय के साथ खाने के लिए मैं लेकर आई हूँ परफेक्ट रेसिपी। इसको आप हफ़्ता दस दिन तक आराम से कर, स्टोर कर सकते हैं। यहाँ पे लिए मैंने 200 सौ एम एल गर्म दूध। मैं दूध में ऐड कर रही हूँ करीबन एक चम्मच ड्राई ईस्ट, आधा चम्मच नमक, तीन चम्मच चीनी और दो चम्मच ले रही हूँ मैं रिफाइंड ऑयल। एक चम्मच लिए मैंने वनीला एसेंस। रिफाइंड ऑयल की जगह आप कोई भी तेल ले सकते हैं जिसका कोई सुगंध ना हो। और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अगर आपके पास ड्राई ईस्ट ना हो तो आप बेकिंग सोडा का भी यूज़ कर सकते हैं। हम ऐड करेंगे एक अंडा। अंडे को भी हम अच्छे से हुइश कर लेंगे। मैंने लिए यहाँ पे 250 ग्राम मैदा। मैदे को मैं दूध के साथ, दूध के साथ अच्छे से मिक्स कर लूँगी। थोड़े थोड़े करके ऐड करेंगे। पहले थोड़ा सा हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। विस्कर की मदद से हमें अच्छे से कर लेना है। अगर आपके पास विस्कर ना हो तो आप चम्मच से भी ये काम कर सकते हैं। इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और आप देख सकते हैं इसका कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसको कवर करके 10 मिनट के लिए रख देते हैं सेट होने के लिए। 10 मिनट बाद हम चेक करते हैं बेटर को। बेटर हमारा बिल्कुल रेडी है। मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल को गर्म होने के लिए रख दी है। रिफाइंड ऑयल गर्म हो चुका है और हम लेंगे दो बड़े चम्मच और इस तरह से हम इसको पकाएँगे और छोटे चम्मच से ऊपर से तेल डालते रहेंगे। ये आप देख सकते कितनी अच्छी तरह से ये फूल के निकल चुका है। इसको आप एयर टाइट कंटेनर में डाल के हफ्ता से दस दिन, एक हफ्ता से दस दिन तक आप आराम से स्टोर कर सकते हैं। ये ख़राब नहीं होता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इससे आपको वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। इसी तरह से हम सारे बंस बना के रेडी करेंगे। मैं बना रही हूँ बंस।
Thank you for watching. हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।